जलवायु परिवर्तन के खतरे से निपटने के लिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा आयोजित वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इस चुनौती से सामना करने के लिए गत 30 वर्षों से संयुक्त राष्ट्र दुनिया के विभिन्न देशों को एक मंच पर ला रहा है। इस साल का वार्षिक जलवायु सम्मेलन दुबई में 30 नवंबर से 12 दिसंबर तक हो रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत अन्य देशों के नेता भी इस सम्मेलन में हिस्सा लेंगे। ये 28वां सम्मेलन है, इसलिए इसे COP28 कहा जा रहा है। इस सम्मेलन का उद्देश्य पिछली कॉप की उपलब्धियों को आगे ले जाना और पर्यावरण संरक्षण हेतु भविष्य के महत्वाकांक्षी प्रयासों के लिए जमीन तैयार करना है।
पर्यावरण जलवायु परिवर्तन संबंधित चुनौतियों का सामना करने के लिए संयुक्त राष्ट्र लगभग 30 वर्षों से वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन के माध्यम से दुनिया के देशों को एक मंच पर ला रहा है। इस सम्मेलन को कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज कॉप कहा जाता है। इस साल का वार्षिक जलवायु सम्मेलन दुबई में 30 नवंबर से 12 दिसंबर तक हो रहा है। ये 28वां सम्मेलन है, इसलिए इसे COP28 कहा जा रहा है। इस सम्मेलन का उद्देश्य पिछली कॉप बैठकों की उपलब्धियों को आगे ले जाना और पर्यावरण संरक्षण हेतु भविष्य के महत्वाकांक्षी प्रयासों के लिए जमीन तैयार करना है। इसके अलावा इसमें प्रथम ग्लोबल स्टॉक टेक यानी पेरिस जलवायु समझौते को लागू करने में देशों की प्रगति की वैश्विक समीक्षा के परिणाम भी सामने रखे जाएंगे। इस वर्ष सम्मेलन के अध्यक्ष के रूप में यूएई महत्वपूर्ण समझौतों की दिशा में चर्चाओं को आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी निभाता हुआ दिखाई देगा। इसकी प्रमुख प्राथमिकताओं में हानि व क्षति कोष का संचालन, प्रथम ग्लोबल स्टॉक टैग को पूरा करना, जलवायु जवाबदेही को मजबूत बनाना, सभी जीवाश्म ईंधनों को चरणबद्ध तरीके से घटाने पर चर्चा, एक न्यायसंगत ऊर्जा परिवर्तन को सक्षम बनाना, लचीली खाद्य प्रणालियों को विकसित करना, जलवायु वित्त और प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली को विस्तार देना शामिल है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि भविष्य के उपायों पर निर्भर करने के बजाय इस महत्वपूर्ण दशक में विकसित देशों की ओर से अपने उत्सर्जन में भारी कटौती करने की जरूरत है। इसके लिए विकसित देशों को अपने नेट जीरो लक्ष्यों के लिए प्रतिवर्ष उत्सर्जन कटौती का खाका तैयार करने और अपने लक्ष्यों को पाने के लिए महत्वाकांक्षी कार्बन बजट बनाने की आवश्यकता है।
India is committed to be carbon neutral. China is committed to be carbon neutral. We need the other big Western powers to be carbon neutral, primarily because the United States, with 5% of the world's population, consumes 17% of energy. And, uh, Europe too consumes a disproportionate part of global energy. There has to be a large-scale investment in the next 5 years, uh, before it reaches a point where everybody gets hurt.
मौजूदा स्थिति चुनौतीपूर्ण है। स्वच्छ ऊर्जा परिवर्तन का समर्थन करने के लिए 2030 तक सालाना अनुमानित 4 ट्रिलियन डॉलर जुटाने की मांग की जा रही है।
इंडियन गवर्नमेंट, uh, बहुत अच्छा काम करेगी इसके पीछे to bring all the players together. India जहाँ से भी जैसे भी पॉसिबल है वो फंडिंग इसके लिए अरेंज करेगा to make sure that the funding is not going to hold back on us achieving the climate agenda.
सदी के मध्य तक नेट शून्य लक्ष्य हासिल करने के लिए और भी बड़े पैमाने पर सहयोग की आवश्यकता है।
इस मंच से अगर देखा जाए तो परिवर्तनकारी नीतियों के साथ साथ जो इनोवेशंस है, इन सभी विषयों पर चर्चा की जाएगी। ऐसे में अगर देखा जाए दुबई जो कि मेज़बान शहर है, इस सम्मेलन से उम्मीद है कि उन सभी विषयों पर जो है चर्चा होगी और आने वाले समय के लिए वैश्विक प्रयासों के लिए ये एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर भी साबित होगी। शीर्षलार, DDNews, दुबई।